दोस्तों शिलपा शेटी और राशकुंद्रा एक पावर कपल के रूप में जाने जाते हैं लेकिन फिल्हाल अभी उन पर चुके चल रहा है उसके चलते हुए काफी मुश्किलों में हैं आपको पताया दें कि किस तरह से राश कुंदरा ने शिल्पा शेटी को इंप्रेस किया था ऐसे कई मोगे हुए जब शिल्पा शेटी को इंप्रेस करने में राश कुंदरा ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी एक च्वेट शो के दोरान भी शिलपा चेटी में इसके बारे में खुल कर अपनी बात रखी उन्होंने बता है कि राशकुंदा ने प्रपोस करने के तयारी उनके परिवार के साथ मिलकर कर ली थी लेकिन उन्हें इस बारे में कुछ नहीं बता था यानि कि सिल्पा की फैमिली उसमें इन्वाल थी वो पेरिस के एक शो के लिए कगई थी और जार राश कुंदरा इस बेशली उन्हें प्रपोस करने के लिए पहुँचे है और उन्होंने शिल्पा को फोन कर तुरंत लंच पर चलना है किया इसलिए अच्छे ते तियार होना जब सिल्पा हुआ पहुँची तो राश कुंदरा ने उनके लिए पूरा होल बुक किया हुआ था वाइलन बजरे थे दोनोंने लंच किया और फिर डैजट ओर किया उसमें डायमंड की रिंग सिल्पा के सामने रख दी बस फिर किया दा सिल्पा ने राश की होने का फ्यासला कर लिया फास बाद ये कि फाइफ कैरेट की डायमंड रिंग को देखकर शिल्पा ने काफी शौकिंग रियक्शन दिया था सिल्पा सेटियो राश कुंदा ने 22 नूबर 2009 में शादी की थी खंडाला में दोस्त की फामाउस में दोनोंने मीडिया की नजरों से बचा का शादी करने का प्लान बनाया लेकिन मीडिया को वेडिंग वेन्यू की बनक लगी तो सब वहां पहुंच गए और सभी की सभी शूटिंग कर ली वहीं मीडिया विपोस के माने तो शिल्पा शेटी ने शादी भी बचास लागी साड़ी तीन करोड की ज्वैलरी पहनी थी और ये साथ ही राज ने शिल्पा को करोडों की वेडिंग रिंग भी गिफ्ट करती जो कि अब तक की सबसे मेहंगी गिफ्ट में मानी चाती हैं यहाँ तक कि जब शिल्पा शेटी ने प्रोपोस करने पर शिल्पा शेटी ने कहा कि हम दोनों की नहीं और हम दोनों अलग अलग जगह रहते हैं और इसलिए हमारी दोनों की कैसे बनेगी किस तरह से साथ रहेंगे तो दोस्तों काफी इंट्रस्टिंग इनकी लाव स्टोरी और राज कुंदरा ने काफी महनत करी है शिलपा शेटी को इंप्रेस करने में और उनको अपनी वाई बनाने में लेकिन अब जो केज सामने आया है उसके बाद तो शिलपा शेटी की पूरी इजट का ही फलूदा इन